आप सभी को नमस्कार एक बार फिर से आप सभी का अर्दिक स्वागत करता हूं असिस क्लासेज पर 11 ओफ ऑगस्ट का पहला एडिटोरियल हम डिसकस करेंगे आप पेड कोर्सेज एकसेस करना चाहते हैं तो आसिस क्लासेज एप्लिकेशन को डाउनलोड कर लीजे यहां पर ग्रैमर और हिंडी टू इंग्लिश ट्रांसलेशन वाला बैच उपलब्द है कुछ इबुक्स भी है नई इबुक एप्रेल में जून वाले जो वर्ड्स हैं व आपको लगभग 11-12 बजे मिल जाएगा और एक लेट नाइट 11-12 बजे ऐसा कुछ रहता इसके अंदर यह जो है वो डिजिटल बोर्ड पर नहीं है यह जो सेकिन एडिटोरियल है वो डिजिटल बोर्ड पर नहीं है यह डिजिटल बोर्ड पर है दोनों में PDF मिलेंगी आप ठीक है तो यह कुछ खास रहता है इसमें इसके अलावा यहां पर क्लोस टेस्ट और पैराजंबल का बैच भी अवलेबल है ठीक है तो आईए स्टार्ट करते हैं आज का एडिटोरियल सबसे पहले जानते हैं वर्ड्स कौन-कौन से हैं डिराइड डिराइड एक वर्ब है किसी का मजाक उढाना अपहास करना यह सब मतलब होंगे ठीक है मजाक उढाना या उपहास करना रेटिफिकेशन है वो झाउन है क्योंकि देखो टि आई ओन एंडिंग वर्ड्स नाउन होता है इसका मतलब होता है कन्फर्मेशन ratification का मतलब है confirm me means pussy फिर squabble है squabble एक verb है इसका मतलब होता है quarrel और छोटी छोटी बातों पर जगडने को बोलता है squabble PT issues होता है उन पर जगडा करे उसको बोलता है squabble adroit एक adjective है adroit का synonym होता है clever and skillful मतलब कुशल हो चतुर हो उसे कहते हैं adroit hit out एक phrasal verb है इसका मतलब होता है criticize और इसके साथ में at लगता है आगे ठीक है ना hit out का मतलब criticize है और आगे क्या लगेगा at hit out at disonance noun है इसका मतलब होता disagreement as अहमती disagreement या फिर इसे आप lack of harmony भी कह सकते हैं lack of harmony मतलब समंजश्य की अगर कमी हो तो उसे आप कह सकते हैं क्या disonance wear verb है इसका मतलब होता है swerve या change direction अचानक से दिश्या बदलने को कहा जाता है wear swerve इसका सिरोनी व्याद रखेगा उच्छा भी गया था पिछले सालों में काफी important है ठीक है इसका screenshot ले लिजिए इसके बाद में स्टार्ट करेंगे आज के रिटूरियल में क्या दे रखा है वो देखेंगे तो टाइटल है चोपी वाटर्स तो ये maritime जो problems आ रही है समुद्र से संबंदित समश्याएं है उनको लेकर आर्टिकल है प्रधान मंतिर नरेंदर मोदी पिलार अध्यक्षता कर रहे है UNSC में एक presidency का समय चल रहा है भारत की presidency चल रही है तो उसमें नरेंदर मोदी जीने क्या क्या बाते करी है maritime security को लेकर इसमें infrastructure को development को लेकर वो सब discussion हमारा होगा जो भी आगर आप नए हैं तो जरूर से end तक देखिएगा जो भी ये underline part है ये सारे subject है बाकि तो different color में हैं या box में हैं difficult words जो होते हैं उनकी बात हम करेंगे translation हमारा होगा हम grammar को जानेंगे vocabulary सीखेंगे साथ ही current affairs के touch में भी रहते हैं चौपी waters क्या होता है चौपी का मतलब होता है उथल पुथल भरा stormy कहा जा सकता है इससे क्या कह सकते हो stormy, तुफानी tempestuous कह सकते हो turbulent कह सकते हो तो उथल पुथल भरा waters का मतलब समुद्र तो यहाँ पे समुद्र की स्थिती जो है समुद्र में अलग-अलग देश अपने-अपने दावे प्रस्तूत करते हैं claim करते हैं कि ये boundary हमारी है अवैद कबजा करने की कोशिश करते हैं ये सब चीजों को लिखकर ये article लिखा गया है तो तुफानी और तुफानी का मतलब मुसीबतों से भरा हुआ इसका ऐसे मतलब निकाल लिएगा waters का मतलब समुद्र है तो when Prime Minister नरेंदर मोदी प्राइम मिनिस्टर से पहले दे आता है ये निश्चित दे लगेगा क्योंकि जो one time one post होती है एक बार में सरजित होने वाला एक ही पद भी प्रधान मंत्री कितने पद होता है देश में एक ही होता है तो देका प्रियोग करना चाहिए लेकिन जब नाम दे रखा हुआ आगे किसी व्यक्ति का जो उस पोस्ट पर है तो हम देका प्रियोग नहीं करते हैं तो प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ने जब took the stage मतलब अध्यक्षता की है ना take the stage का मतलब अध्यक्षता माल लीजिए या फिर इन्होंने मंच पर गए और उन्होंने बोलना शुरू क्या संबोधन किया to address संबोधन करने के लिए किसका संबोधन UNSC का UNSC की full form होती United Nations Security Council सिन्युक्तरास्त्र सुरक्षा परिशद किस पर on a debate एक debate पर और debate किसको लेकर चल रही थी maritime security maritime का मतलब होता है related to sea maritime जो शब्द है इसका मतलब है related to sea समुद्र से संबंदित ठीक है तो maritime security को लेकर जो debate हो रही थी तो उसके लिए प्रधामिजिन रेजा मोधी ने जब यहां मंच पर संबाला UNSC को संबोधन करने के लिए तो इसके बारे में छोड़ा सा कहा गया है कि यह पहले Indian premier रहे ऐसा करने वाले ठीक है यह पहले Indian premier रहे premier का मतलब क्या है premier से मतलब है जो प्रधान मंत्री है जो head of government है चाहे हो सकता राज्य में वो मुख्य मंत्री हो हो सकता किसी government का head president हो हमारे यहाँ प्रधान मंत्री है इसलिए प्राइम मिनिस्टर पढ़ा जाये इसको तो पहले भारतिये हैं ऐसा करने वाले पहले भारतिये प्रधान मंत्री है ऐसा करने वाले फिर आगे देखो he might have hopped might का प्रियोग हम remote possibility के लिए करते हैं और model के साथ में have लगाते हो तो past की घटना हो जाती है तो शायद इन्होंने आशा की होगी ठीक है to keep the focus कि वो ध्यान के अंदरित रखेंगे focus रखेंगे discussion का चर्चा का किस पर focus के साथ में own लग गया building maritime ties preposition है तो ing लग गया building बनाना maritime समुद्रिय ताइज सम्बंद तो इनका ये focus ये रहा होगा कि भई हम चर्चा करेंगे किस पर समुद्रिय जो सम्बंद है connection है उसको बनाने में end developing अब चुकि end से पहले building था तो फिर end के बाद में भी गया आएगा ing आएगा developing आएगा और किस पर maritime infrastructure को develop करने को लेकर समुद्र से सम्बंदित जो भी आधार बुठ धांचे है उनको develop करने को लेकर किस माध्यम से through regional cooperation initiatives regional छेत्रिय cooperation सहयोग initiatives पहल तो छेत्रिय सहयोग के जो पहल है उनके माध्यम से ये focus रहा होगा फिर समझे जब प्रधान मंति नरेंदर मोदी ने ये subject हो गया इसकी वर्ब टुक है इन्होंने जब state संभाला जब इन्होंने presidency की अध्यक्षता की किस के लिए UNSC को संबोधन करने के लिए किस पर एक debate पर debate किस को लेकर थी maritime security को लेकर बीच में ठोड़ा बता दिया कि ये पहले भारते मधान मंत्री है जिन्होंने ऐसा किया तो उन्होंने शायद आशा की होगी he की verb है might have hopped है तो might model है model के साथ तो base form है have के साथ third form आती है तो शायद इन्होंने आशा की होगी to keep the focus of the discussion की चर्चा का focus रखा जाए किस पर maritime ties को build करने को लेकर और maritime infrastructure को develop करने को लेकर किस माध्यम से regional cooperation के initiatives के माध्यम से ये इनका मतलब ऐसा लग रहा था इनको कि भी हम चर्चा इसी पर करेंगे यट अभी आ गया contradiction फिर भी once more एक बार फिर से the discussion जो चर्चा है अब ये discussion से पहले दै क्यों है क्योंकि ये इनी discussion की बात कर रहे है ठीक है तो ये जो चर्चा है weird का मतलब क्या था मतलब change direction दिशा चेंज करना जो discussion था इसकी दिशा बदल गई toward और किस ओर चली गई toward एक preposition है major nations मुख्य रास्टर trading barb trade barb का मतलब है अगर आप trade barb करते हो इसका मतलब एक दूसरे को blame करते हो तो जिशा बदल गई इस discussion की और किस ओर चली गई कि जो बड़े बड़े रास्टर है मुख्य रास्टर है मुख्य देश है वो एक दूसरे पर blame करते है insult करते है किस चीज को लेकर on continuing strategic dissonance on किस मुद्दे को लेकर continuing लगातार strategic runnitik dissonance का मतलब disagreement हमने पढ़ा tension हमने पढ़ा lack of harmony तो यह जो dissonance है smth है tension है उसको लेकर in this spare का मतलब इस छेत्र में spare का मतलब होता है area ठीक है यहां से फिर देखो यह conjunction है यह contradictive statement denote करने के लिए आता है फिर भी एक बार फिर से discussion जो है उसकी दिशा बदल गई किस ओर चली गई major nations trading bops की मुख्य रास्टर जो है वो एक दूसरे पर टिका टिपनी करते हैं इंसल्ट करते हैं रिमाग करते हैं उसको लेकर चली गई किस मुद्दे पर लगातार रणनेतिक जो ऐसे हमती है उसको लेकर इसे छेतर में ठीक हमें next प्याज़ जाईए at the heart of the strident claims strident का मतलब harsh है करकश harsh तो कहरा है कि इसके बीच में हार्ट का मतलब हो गया इसके सेंटर में किस मुद्दे पर ये मतलब दावे के जाते हैं कड़वे दावे के जाते हैं कठोर दावे के जाते हैं उसकी बात कर रहे हैं तो at the heart of the strident claims and counter claims claim का मतलब आपने किसी पर दावा किया counter claim का मतलब अगली पार्टी नियाप पर दावा किया यह counterclaim है तो यह जो बड़े ही कठोर बड़े ही करकश टाइप के दावे और फिर उधर से दावे जो प्रस्थत किये जाते हैं इसके हार्ट में और दावे किसको लेकर counterclaim किसको लेकर regarding का मतलब इससे संबंदित और जो अपमान किया जाता है किसका territorial मतलब छित्रिये छित्र से संबंदित sovereignty मतलब होता है control authority दिख लिजिएगा control या authority ठीक है मतलब नियंतरन को कहते हैं या authority को कहते है तो और जो disrespect है छित्रिये संप्रभुदा को लेकर control या authority को लेकर rights of nation sovereignty rights का मतलब क्या हो गया कि किसी देश के अधिकार है कि यह जो सीमा है यह हमारी है हमारा इस पर authority है हमारी इस पर control है ठीक है वर अब इसके center में कौन-कौन थे इसके center में कौन है US है on the one hand एक तरफ US से पहले दे आता है जिस भी देश के नाम के साथ United जुडावा रहे वहाँ दे लगता है और दूसरी तरफ कौन है China and Russia है on the other दूसरी हो यह रशिया भी यहाँ पर subject होगा भी इसका ठीक है तो कह रहा है कि भी जो strident claims and counter claims होते हैं जो बड़े ही करकश दावे किये जाते हैं आरोप परते आरोप लगाए जाते हैं किसको लेकर maritime resources के दूरूप यह को लेकर और जो छेतरिये जो सीमाएं है उनका जो सम्मान नहीं किया जाता है उनका उनके जो center में जो बात है वो कौन से देश है वो एक तरफ तो USA है दूसरे तरफ चाइना और रशिया है मिश्टर मोधी deserves credit मतलब मिश्टर मोधी को श्रे मिलना चाहिए कोई अगर deserve करते हो कोई काम इसका मतलब ऐसा होना चाहिए तो मिश्टर मोधी को श्रे दिया जाना चाहिए किसके लिए bringing to the table bring to the table का मतलब क्या है discussion के लिए वो चीज लेकर आए है तो मिश्टर मोधी को श्रे मिलना चाहिए किसके लिए कि वो एक ऐसा मुद्दा लेकर आए है टेबल पर a five prong plan पांच सुत्रिय योजना प्रोंग का मतलब होता है stage point प्रोंग का मतलब stage या point मतलब पांच पॉइंट में एक योजना ये लेकर आए किसलिए to enhance enhance का मतलब होता है increase बढ़ाने के लिए क्या maritime security समुद्रिय सुरक्षा worldwide पुरे विश्च भर में through किस माध्यम से cooperation के माध्यम से including जिसमें शामिल है including preposition है including excluding preposition होता है जिसमें शामिल है क्या removing barriers की जो barriers है उनको हटाया जाए to legitimate maritime trade legitimate का मतलब होता है legal बनाना legalize करना ताकि वैद किया जा सके सही ठहराय जा सके जो समुद्री व्यापार है उसको दूसरा क्या है settling maritime disputes जो समुद्री विवाद है उनको settle किया जाए and based on international law और किसके आधार पर अंतराष्ट्री कानून के आधार पर jointly facing natural disasters and maritime threats created by non-state actors non-state actor का मतलब होता है कोई भी individual कोई व्यक्ति या कोई संस्ता जो कि किसी देश या किसी सरकार से सम्मंदित नहीं है उसको बोलता है non-state actors jointly facing जो कि संयुक तुरूप से face किया जाए संयुक तुरूप से सामना किया जाए किसका natural disasters का प्राकरतिक आपदाओं का and maritime threats और समुद्रिये खतरों का किसके द्वारा create किये गए हो वो खतरे जो कि non-state actors ने create किये हो preserving अगला काम क्या है preserve करना यह सब देखिए ING-IGN दे रखा है यह काम करना है ठीक है फिर यह काम करना है इसके बाद में यहां पे देखिए facing यह काम करना है फिर अभी यह काम करना है preserving maritime environment जो समुद्रिये वातावरण है उसको preserve करना preserve करना मतलब maintain करना उसको और जदा उसका decay नहीं होने देना उसका 6 नहीं होने देना and resources संसाधनों को preserve करना and increasing अगला काम ये है responsible maritime connectivity responsible जिम्मेदारी पूर्ण maritime समुदरिये connectivity पता ही आपको तो इसको encourage करना प्रोचाहिद करना फिर समझे Mr. Modi कोश्रे मिलना चाहिए तो deserves जो है ताकि समुदरिये सुरक्षा को पूरे विश्वबरें बढ़ायता सके और किस माध्यम से बढ़ा सकते हैं ऐसा cooperation के माध्यम से अब वो 5 सुत्र कौन कौन से हैं एक तो देखो है कि जो barriers है maritime trade को legitimate करने में कि समुदर से होने वाले व्यापार को जो legalize नहीं करता है जो barrier लगे हुए हैं उसको हटाना दूसरा काम क्या है जो समुदरिये विवाद है उनको शान्ती से settle करना जो की अंतराश्ट्री कानून के अधार पर होने चाहिए तीसरा काम क्या है जो प्राकरतिक आपनाएं है उनका साथ मिलकर क्या करना सामना करना ठीक है जो समुदरिये threats है उनका सामना करना और यह threats कौन प्रस्तूद करता है यह non-restriates क्राश्ट प्रस्तूद करता है ठीक है अगला काम क्या है Maritime Environment को समुदरिये वातावरन को Preserve करना और Resources को Preserve करना और क्या है responsible time connectivity को क्या करना encourage करना बात समझ में आ रही है आ गया दो इंडीड वास्तों में acceptance at the UNSC जो acceptance है acceptance का मतलब क्या हो गया जो स्विक्रती है at the UNSC मतलब UNSC में UNSC एक पता ही एक संस्ता है यहाँ पर जो acceptance है of the legislative framework किसकी acceptance legislative framework की legislative कानून से संबंदित framework का मतलब structure for UNCLOS अब यह UNCLOS क्या है यह United Nation Convention for क्या है law on sea United Nation Convention law on sea समुद्र से लेकर स्यूक्त राष्टर का जो भी कह सकते हैं कानून है उसके लिए उसके लिए UNCLOS तो वास्तों में acceptance जो है UNSC में of the legislative framework की एक legislative वैधानिक कानून से संबंदित एक structure को accept किया गया है UNCLOS के लिए अब यह क्या चीज़ है UNCLOS इसका परिचे दिया गया है कि यह एक legal framework है एक कानूनी धांचा है applicable to जो लागू हो सकता है ठीक है जो लागू होने योग्य है इसमें कौन-कौन से गतिवीदिया शामिल है इसमें शामिल है countering illicit activities at sea counter का मतलब oppose करना ठीक है जो गैर कानूनी illicit का मतलब illegal जो भी गैर कानूनी गतिवीदिया होती है समुद्र में उनको counter करना यह शामिल है इस acceptance को यह देखो तो देखा गया यह passive है B के साथ third form as an important achievement एक महत्तुपूर्ण उपलब्धी के रूप में during India's month at the helm of the council यह को helm का मतलब होता है control जब steering किसी के हाथ में है जब authority किसी के हाथ में है तो उसको बोलता है at the helm तो चुकि भारत president है फिलाल भारत के अध्यक्षता चल रही है council मतलब security council की बात है UNSC की बात है international security council की बात है तो उस दोरान यह एक महत्तुपूर्ण achievement के रूप में इसको देखा गया है फिर समझ ना कि वास्ता में UNSC में जो एक legislative framework अपनाई गई है इसके लिए यह क्या चीज़ है यह एक legal framework है जो oceans में activities होती है उन पर यह लागू होती है ठीक है और इसमें क्या शामिल है इसमें illicit activities जो होती है समुद्र में वो उसको counter करना शामिल है ठीक है तो यह जो acceptance है इसको देखा गया है कि भारत जब इस महीने अध्यक्षता कर रहा है उसमें यह महत्तुकुन उपलब भी है ठीक है next पर आजब sustained interest sustained का मतलब होता है continuous sustained का मतलब क्या है continuous जो लगातार एक hit है interest है किसका इंडिया का in promoting maritime security किस चीज में interest रूची किस में भारत की रूची बनी हुए लगातार कि वो maritime security को promote करना चाहता है मतलब समुद्रिय सुरक्षा को उपर लाना चाहता है बढ़ाना चाहता है यह जो चीज है यह भी यह जो also है यह man web से पहले आ रहा है अगर helping web होती तो उसके बाद में आता ठीक है तो यह क्या करता है draws from यह कहां से आया यह interest कहां से आया यह आया मिश्टर मोधी के सागर विजन प्लान से मिश्टर मोधी का एक सागर विजन प्लान है सागर नाम है उस प्लैन का aimed at जिसका लक्षे क्या है at preparation है तो आई एंजी लग गया strengthening मजबूती देना economic and security connections economic आर्थिक security सुरक्षा connection संबंद किसके साथ with regional maritime nations तो छेतरिये, समुदरिये, रास्टर है उनके साथ फिर समझे जो लगातार इंटरस्ट है रूची है भारत की किस चीज में maritime security को प्रमोट करने में यह जो चीज है यह कहां से निकल कर आई है मिस्टर मोदी का एक प्लैन है उससे यह चीज निकल कर आई है और इसका लक्षे क्या है इस योजना का इसका लक्षे है economic and security connections को strengthen करना मजबूती प्रदान करना किसके साथ में connection बठाना है जो भी regional maritime nations है जो छितरिये समुदरिये रास्टर है उनके साथ फिक है next if there are strategic barriers there से start है if तो conjunction है और if जो है suppositional conjunction होता है आपको कल्पना करने के लिए कहता है कि यदि ऐसा हो जाए तो आर जो है वो strategic barriers को लेकर है तो यदि runnetic barriers हैं रुकावटे हैं किस चीज में to creating अब देखो आप सोचोगे कि creating कैसे आ गया to create होना चाहिए तो ये infinitive नहीं है आप फोड़ा सब पहचानेंगे तो आपको rules में जाने की जरुत नहीं पड़ेगी to create अगर infinitive होता तो ये एक उद्दिश होता ऐसा करने के लिए जबकि ये barriers किसके सामने है वो दे रखा है तो इसलिए ये आपका 2 प्लस V0 नहीं आएगा तो कहरे है यदि रन नीतिक रुकावटें हैं किस चीज में रुकावटें creating momentum momentum का मतलब गती को बोलते हैं यहां momentum का मतलब force या power मान लीजिए momentum बनाने में किस चीज में momentum बनाना है इन लक्षों की प्राप्ति है तो इस जो इस डेमोंस्टरेटिव एजएक्टिव है इसके वाद नाउन दे रखाए नाउन नहीं होता डेमोंस्टरेटिव प्रनाउन होता यदि strategic barriers है रन नीतिक बाधाएं हैं किस चीज में इन लक्षों को प्राप्त करने के लिए जो momentum create किया जाना चाहिए जो एक गती पकड़ी जानी चाहिए उसमें जो अगर नीतिक बाधाएं हैं तो वो बाधाएं जो हैं वो जूड़ी हुई है किसके साथ specific reasons विशेज छेत्र जो है maritime tension के उनके साथ ठीक है समुद्र ये कुछ परिशानिया है tension है उसके specific reasons है छेत्र है उसमें including और ये reasons कौन-कौन से है इसमें ये शामिल है जो सागर का नाम हो महासागर का नाम हो दे लगता है तो ये black sea से पहले ये south sea से पहले ठीक है बई पहले के लिए former का यूज़ करते है former का opposite होता है letter former है इसका opposite होता है letter दोनों से पहले हम दे लगाते हैं याद रखिएगा ठीक है तो जो पहले वाला है जो south china sea है ठीक है US secretary of state Anthony Blinken अब ये जैसे हमारे विदेश मंतरी होते है वैसे विदेश सचीव है ये है Anthony Blinken US के derided decried decried का मतलब होता है आलोचना करना criticize तो इन्होंने आलोचना करी decry किया the dangerous encounters between vessels at sea किस बारे में बात कर रहा है south china sea के बारे में इसके बारे में US secretary of state है इनका नाम Anthony Blinken है उन्होंने आलोचना की है क्या कहा है इन्होंने कहा है कि बहुती खतरनाक encounter होते है encounter मतलब आमना समना होता है मुठबेड होती है किसके बीच में vessels vessels boat या ship को बोलते है जहाज या नाव को बोलते है ठीक है at sea इस सागर के अंदर and provocative actions बढ़काऊ और बढ़काऊ कारिये होते है तो advance किसलिए बढ़ाने के लिए unlawful maritime claims unlawful गैर कानोनी maritime समुद्रिये claims दावे ठीक है इनको बढ़ाने के लिए provocative actions होते है rejecting actions ये कब क्या का है इन्होंने कच कैसे कहा rejecting actions actions reject करते हुए अभी actions कौन से है that they are related ये वो actions है जो intimidate करते है bully करते है बात एक की है डराना intimidate और bully का मतलब दादागिरी करना दराना वो कारिये जो डराते है other states अन्य राज्यों को अन्य देशों को अन्य सरकारों को from lawfully accessing their maritime resources की वो कानूनी तरीके से access कर सकें प्राप्त कर सकें अपने समुद्रिये resources को उनको वो समुद्र भी यूज नहीं करने देते हैं फिर समझना जो फॉर्मर है ये जो साउथ चाइना सी है इसके बारे में इन्होंने कहा इन्होंने आलोचना करी कि ये जो जगह है जहां पे खतरनाक encounters होते है vessels के बीच ठीक है और provocative claims होते है मतलब actions होते है भड़काओ काम करके जाते हैं यहाँ पे ताकि unlawful maritime claims को advance किया दा सके जो गैर कानूनी तरीके से समुद्रिये दावे हैं उनको बढ़ाया जा सके rejecting actions और यह क्या कर जाते हैं इसमें उन actions को reject करते हुए वो actions जो डराते हैं अन्ने सरकारों को किसलिए कि वो गानूनी तरीके से अपने maritime resources को access कर सके उनसे डराते हैं ठीक है? similarly ठीक इसी तरीके से adverb है regarding the black sea अब बात करी black sea के बारे में पहले तो बात की थी south China sea के बारे में अब है black sea के बारे में इसी तरीके से black sea के बारे में the केर्च stretch the sea of azv एक तो ब्लैक सी हो गया एक जल डमरू मद्दे है इसका नाम ये केर्च है और एक है ये सी ओफ अजो इनके बारे में अगर कहा तो मिश्टर बिलिंकर ने क्या कहा मिश्टर बिलिंकर ने जो डिबेट चल रही थे था नहीं इस डिबेट में हिट आउट अलोचना करी हिट अब ये अब ही ठीक है ये सब्जेक्ट है कंटीनूड अग्रेसिव एक्शन कंटीनूड लगातार अग्रेसिव आक्रामक एक्शन कारेवाही किसके खिलाफ यूकरेन के खिलाफ ठीक है तो कह रहा है कि भी इसके बारे में इन तीम के बारे में बात की ब्लैक सी के बारे में केर्च स्ट्रेट के बारे में तो इन्होंने UNSC की डिबेट में मिस्टर बिलिंकन जो वहां के क्या है सेकरेटरि अब स्टेट हैं इन्होंने आलोचना करी किस बात की कि जो को जो अमेरिका ने माना था कि यह लगातार अकरामक कारेवाही की जा रही है यूकरिन के खिलाब इस बात की जो कारेवाही हो रही है इसको इन्होंने आलोचना करी विच आल डिस्रॉप्टिंग अब यह जो एक्शन हो रहे है उसकी बात कर रहे है ये जो कारेवाई हो रही है लगातार आकराम कारेवाईयां ये disrupt कर रहे हैं ये व्यवधान डाल रहे हैं डिस्रप्ट का मतलब है disturb करना है तो ये व्यवधान डाल रही है किसमें commerce and energy access commerce वानिज्य पैसों का लेन देन व्यापार energy access की उर्जा संबनी संसादन है उन तक उनकी प ओल्दो यद्धपी India's presidency of the council is brief भारत की जो अध्यक्षता है इस council की यह presidency यह प्रेजिदन्सी क्या है ब्रीफ है संख्षिप्ट समय के लिए है ठीक है तो यद्धपी भारत की जो अध्यक्षता है इस council की वह संख्षिप्ट समय के लिए है फिर भी आप चुक्य ओल्दो आ तो although के बाद में कॉमा लगा रखा है आप इस कॉमा के जगए यट या still भी लगा सकते थे है ना तो although या दो अगर दे रखा हो although या दो दे रखा हो तो conjunction जो है या तो यट लगा दीजिए या still लगा दीजिए या comma लगा दीजिए तो यदपी भारत की अध्यक्षता जो है इस council की वो brief है फिर भी it's a sustained commitment भारत का जो लगातार commitment है sustained का मतलब continuous commitment का मतलब प्रतिबद्धता किसको लेकर तो commitment में लग गया promoting maritime security promoting प्रमोट करना maritime समुद्रिये security सुरक्षा कि भारत की जो लगातार प्रतिबदता है कि भारत चाहता है कि maritime security को promote किया जाए और क्या किया जाए ट्रेड को boost करें बढ़ाएं किस माध्यम से sea roots के माध्यम से समुद्रिये मारगों के माध्यम से ठीक है तो ये जो commitment है will require इसके लिए जरुवत पड़ेगी it to be a droid it भारत के लिए कि भारत क्या हो चतुर हो कुशल हो skillful हो clever हो किस चीज में negotiate करने में तर्चा करने में with these squabbling powers किसके साथ इन लड़ाकू शक्तियों के साथ squabbling का squabbling होगा जगडालू शक्तियां मतलब देशों की बात है and creative और भारत रचनात्मक हो किस चीज में seeking resolution resolution हल seeking चाहने में कि भारत यहाँ पे resolution या यहाँ पे संकल्प कह सकते हो संकल्प यहाँ पे ले of the very real conflicts और यह resolution किसका है solution भी कह सकते हो किसका है जो वास्तों में conflicts है जो लड़ाई जगडा है उसका और यह किसके center में है यह है their disputes उनके जगडों के center में जगड़े किस कारण से होते हैं उनके real कारणों में जाए तो यद्दपी भारत की presidency council में brief है फिर भी जो इसके लगातार commitment है भारत का कि भारत चाहता है कि maritime security को promote किया जाए trade को boost किया जाए समुद्री मार्गों के माध्यम से तो यह जो commitment है यह commitment के लिए ज़रुत पड़ेगी भारत को एड्रोइट होने की कुशल या चतूर होने की किस चीज में बादचित करने में इन powers के साथ और यह powers कैसे है squabbling है तो यह adjective है इन जगड़ालू शक्तियों के साथ और भारत को ज़रुत पड़ेगी कि भारत यहाँ पे हल निकालने में रचनात्मक हो किसका हल जो वास्ता में conflicts है है ना और conflicts किसके center में है किसके heart में है इन disputes के यह देर आ रहा है इन powers के लिए तो उनके जगड़ों की जड़ जो है उनका resolution निकालना के लिए भारत को creative होना पड़ेगा वाइल सम में deride deride का मतलब क्या होता है उपहास करना make fun of mock यह बताया था radical तो हो सकता है यद्दपी अवाइल से starter दो close है यहाँ पे यद्दपी कुछ जो है हो सकता है कि उपहास करें इस चीज़ का बताया था United Nation Convention Law on Sea किस रूप में कि एज लेकिंग टीथ टीथ का मतलब यहाँ पे दानत नहीं है इसका मतलब पावर है ठीक है कि कह सकता है कोई आदमी कह सकता है कि कोई भी ऐसा हो सकता है कि वो उपहास करें इस चीज़ का कि इसके पास पावर तो है नहीं For enforcement ठीक है किसके लिए Enforce करने के लिए चीज़ों को लागू करने के लिए Ultimately It is the only comprehensive framework अब यह नया उपवाक के स्टार्ट हो गया है इसको इसी रूप में पढ़ें While का प्रियोग यहाँ पर Although के अर्थ में हुआ है तो यद्दपी कुछ लोग जो है वो हो सकता है कि उपहास करें इस UNCLOS का इसको ऐसे कह सकते हैं इसके पास पावर नहीं है लागू करने के लिए फिर भी अंत्त है यही एक मात्र दै अगर ओनली से पहले है तो एक मात्र है यही ओनली comprehensive framework comprehensive मतलब समग्र संपूर्ण framework मतलब एक structure तो यही एक मात्र comprehensive framework है laws का कानून का available जो उपलब्द है किसके लिए maritime powers समुद्रिय शक्तियों के लिए to assert assert का मतलब दावा करने के लिए their rights कि वो अपने अधिकारों का दावा कर सके consistent with वो दावे वो अधिकार जो consistent है consistent मतलब लगातार बने हुए है with a rules based international order नियम आधारित अंतराष्टरी आदेश ठीक है फिर समझना फिर भी यहाँ पर उपहास कर सकता है कि power नहीं है इसके पास है न फिर भी यही एक मातर comprehensive framework का यही एक मातर कानून का जो एक structure है उसका एक comprehensive framework है है न जो की उपलब्द है maritime powers के पास कि इसके माध्यम से वो अपने दावे जो है उन मतलब दावे कर सकते है अपने अधिकारों का दावा कर सकते है ठीक है कौन से अधिकार जो की लगातार बने हुए है rules based international order के साथ through its UNSC presidency through मतलब माध्यम यह preposition है अपने UNSC presidency के माध्यम से UNSC में ध्यक्षता के माध्यम से and beyond और उसके परे New Delhi मतलब भारत की बात है must faithfully advocate must का प्रियोग होता है तो obligation के लिए होता है कि जरूर से जरूर बाद देता है ठीक है तो अपनी UNSC presidency के माध्यम से और इससे परे अगर सोचें तो भारत जो है उसको faithfully बड़े ही faithful तरीके से बहुत ही मतलब कहें कि विश्वाजनक तरीके से advocate करना पड़ेगा समर्थन करना पड़ेगा for ratification मतलब confirmation को बोलता है ठीक है UNCLOS के ratification के लिए advocate करना पड़ेगा ठीक है इसकी confirmation की इसकी पुष्टी करने के लिए advocate करना पड़ेगा कि हाँ ये सही है by all major maritime powers किसके द्वारा सभी मुख्य जो maritime शक्तियां है समुद्रिये शक्तियां है उनके द्वारा और इस शक्तियों में US भी शामिल है including यहाँ preposition है ठीक है तो अपनी UNSC Presidency इसको टेस्ट किया जाए इसको verify किया जाए सभी major maritime powers के द्वारा और इसमें US भी शामिल है तो यह था दोस्तों आज का editorial और आज से हम बैठे स्टार्ट कर रहे है editorial का तो उसमें आप जुड़ सकते हैं मिलेंगे कल ठीक श्याम पांथ बुजए तब तक लिए नमस्कार थेंक यू बेरे मच्च